Hello students, welcome again to learn with dhritiman. तो हम सिक्स क्लास से टेंथ क्लास की polity जो है वो कर रहे हैं, जिसमें हम six class, seventh class, eighth, ninth कर चुके हैं और टेंथ क्लास की polity जो है वो भी आपकी पूरी होने को है। तो आज हम लास्ट पार्ट करेंगे सेकंड चैप्टर का। इसके बाद केवल एक चैप्टर आपका रह जाएगा, थर्ड चैप्टर, उसे भी हम कर लेंगे, जिससे कि आपकी सिक्स से टेंथ तक की पूरी कंप्लीट हो जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति किस व्यवस्था से की जाती है? तो वो कौन सी व्यवस्था से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है? तो वह व्यवस्था कहलाती है कॉलेजियम व्यवस्था। ठीक है, कॉलेजियम व्यवस्था से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। अब ये कॉलेजियम व्यवस्था क्या होती है जान लेते हैं इसको, जिसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चार वरिष्ठ न्यायाधीशों का एक समूह होता है। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चार वरिष्ठ न्यायाधीशों का एक समूह होता है जो कि राष्ट्रपति को नाम प्रस्तावित करते हैं और राष्ट्रपति इन्हीं नामों में से न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? देखिए, हम लास्ट चैप्टर्स जो कर चुके हैं, हमने सिक्स, सेवन्थ, एट्थ जो किए हैं, वहाँ हम इनकी बात कर चुके हैं। तो यदि यहाँ प्रश्न जो है वो नहीं आता है कोई, इसका मतलब मैं उन्हें पहले करवा चुकी हूँ, तो आप उन वीडियोस को देखिएगा जिससे कि आपके नोट्स बनाने में आपको काफ़ी मदद मिलेगी। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? कि वह किसी हाईकोर्ट में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता हो और पांच वर्ष तक किसी उच्च न्यायालय में न्यायाधीश रहा हो, तो वह सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बन सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश कितने वर्ष तक अपने पद पर रह सकता है? तो कितने वर्ष तक वह अपने पद पर रह सकता है? तो वह है उसकी उम्र पैंसठ वर्ष। ठीक है, पैंसठ वर्ष तक सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद पर रह सकता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश जो है वो कितने वर्ष तक अपने पद पर रह सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, मुख्य न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीश को कितना वेतन मिलता है? मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश को कितना वेतन मिलता है? तो देखिए, मुख्य न्यायाधीश को एक लाख रुपए मासिक वेतन मिलता है। ठीक है, मंथली पेमेंट कितनी है? एक लाख। वहीं अन्य न्यायाधीशों की बात करें तो उनको नब्बे हजार रुपए पर मंथ मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, किस अनुच्छेद में है कि सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है? तो अब हम बहुत सारे अनुच्छेद जो है वो लर्न कर चुके हैं जो कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग थे। आज दोबारा से नया अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है? तो यह लिखा है अनुच्छेद 130, ठीक है, 130 अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का अंतिम अपीलीय न्यायालय कौन सा है? ठीक है, तो अंतिम अपीलीय न्यायालय कौन सा है जिसमें हम अंतिम अपील कर सकते हैं? यदि जिला न्यायालय में हमारी बात नहीं हो पाती है, उसके बाद उच्च न्यायालय में हम अपील करते हैं और वहां भी हमारी बात नहीं बन पाती है, तो अंतिम अपीली न्यायालय है सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। क्वेश्चन नंबर सेवन, सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन-कौन से अधिकार आते हैं? तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन-कौन से आते हैं? फर्स्ट है प्रारंभिक एकमेव अधिकार और दूसरा है समवर्ती क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक एकमेव क्षेत्राधिकार कौन से होते हैं? जिसमें एक राज्य और दूसरे राज्य के बीच यदि विवाद हो जाता है तो इन विवादों की सुनवाई जो है वो केवल सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार में होती है। नेक्स्ट समवर्ती क्षेत्राधिकार, जिसमें मौलिक अधिकार से संबंधित यदि विवाद होते हैं तो वह अधिकार भी सर्वोच्च न्यायालय को है। तो याद रखना है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में दो तरीके के अधिकार आएंगे, प्रारंभिक एकमेव अधिकार और समवर्ती क्षेत्राधिकार। वहीं सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में एक होते हैं प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, दूसरे होते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन में अपीलीय क्षेत्राधिकार के बारे में भी बात करेंगे। तो ये जो अधिकार हैं ये आपको बहुत जानने जरूरी हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं और अपीलीय में कौन से आते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं? सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं? तो देखिए तीन तरीके के अपीलीय क्षेत्राधिकार आते हैं सर्वोच्च न्यायालय के अंतर्गत, जिन्हें हम अनुच्छेद 132, अनुच्छेद 133 और अनुच्छेद 134 के अंतर्गत देखते हैं। फर्स्ट है संवैधानिक, ये संवैधानिक अधिकार। संविधान की व्याख्या से संबंधित यदि कोई कानून है तो यह अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को। दीवानी, हमें पता है दीवानी और फौजदारी जो है वो कानून कौन से होते हैं। तो दीवानी कानून जिसमें जमीनी विवाद जो कि बीस हजार से अधिक की राशि के हों, तो यह अधिकार जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। सर्वोच्च न्यायालय इन इन जो विवाद का निपटारा जो है वो करता है, ठीक है। नेक्स्ट है फौजदारी। उच्च न्यायालय में, उच्च न्यायालय ने यदि मृत्युदंड दे दिया है तो सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील करते हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय को अधिकार है कि यदि उच्च न्यायालय ने मृत्युदंड दे दिया है तो व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील कर सकता है। तो ये अधिकार किसके पास है? यह अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय के पास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को अधिकार है कि वह सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध अपने यहाँ अपील की अनुमति दे सकता है? तो यदि कोई व्यक्ति सैनिक न्यायालय में खुश नहीं है निर्णयों से, तो वह सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील कर सकता है और इस अपील की अनुमति जो है वो सर्वोच्च न्यायालय देता है। यह लिखा है अनुच्छेद 136 के अंतर्गत। ठीक है, तो हमने अभी देखा अनुच्छेद 132, 133 और 134, जिसमें हमने सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिकार देखे। उसके बाद अनुच्छेद 136 में हमने देखा कि सैनिक न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध अपने यहाँ अपील की अनुमति दे सकता है सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकते हैं? तो वह है अनुच्छेद 143, 143। देखिए राष्ट्रपति जो हैं वो अनुच्छेद 143 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकते हैं, लेकिन वो इसके लिए बाध्य नहीं है। सर्व यदि वह परामर्श मांगते हैं तभी वह परामर्श जो है वो सर्वोच्च न्यायालय उनको दे सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें बाध्य नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अब ये अभिलेख न्यायालय क्या होता है तो इसके बारे में हम लास्ट क्लासेस में बात कर चुके हैं। तो इसका उल्लेख जो है वो किस अनुच्छेद में है? तो अभिलेख न्यायालय का उल्लेख है 129 में। किसमें? अनुच्छेद 129 के अंतर्गत अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का रक्षक है। भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार जो हैं उनको संरक्षण प्राप्त किससे है? सर्वोच्च न्यायालय से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए कितने लेख जारी कर सकता है? न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए कितने लेख जारी कर सकता है या कितनी रिट जो है वो जारी कर सकता है? तो पाँच प्रकार की रिट होती है जो हम बात कर चुके हैं पिछली जो क्लासेस थी उसमें। फर्स्ट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, सेकंड है परमादेश, थर्ड है प्रतिवेद, उसके बाद है अधिकार परीक्षा और लास्ट है उत्प्रेषण। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिवेद, प्रतिवेद, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, कानूनों की वैधानिकता की जाँच करने की शक्ति किसे प्राप्त है? कानूनों की वैधानिकता की जाँच करने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो यह प्राप्त है सर्वोच्च न्यायालय को। ठीक है, कानूनों की जो वैधानिकता की जाँच जो है वह कौन कर सकता है? सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, सर्वोच्च न्यायालय के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघीय तथा राज्य सरकारों द्वारा निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार है? पूछा जा सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय को पुनरावलोकन का अधिकार जो है वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो यह है अनुच्छेद 131 के अंतर्गत संघीय सरकार और अनुच्छेद 132 के अंतर्गत राज्य सरकारों द्वारा जो निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, मंत्रिमंडल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य जो है वो क्या है? मंत्रिमंडल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? तो इसका आंसर है राष्ट्रीय नीति जो निर्धारित करना, ये सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। ठीक है, मंत्रिमंडल के बहुत सारे कार्य होते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण कार्य यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप टिक करेंगे राष्ट्रीय नीति निर्धारित करना। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था और आज आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ, जो कि वो भी आपका अंतिम चैप्टर ही होगा। Thank you.